नमस्कार, अरियासी अपडेट्स में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ अंची शर्मा अरियासी जिले में एक और करोना पॉजिटिव का केस आया है हाला कि ये जो केस सामने आया है, ये अलग तरह का केस है क्योंकि ये जो पेशेंट है करोना पॉजिटिव का जो निया सामने आया है ये जम्मू में ही इनका सैंपल हुआ था और वहीं पे ये करोना पॉजिटिव पाएगे है ऐसी प्राथमिक जानकारी इस समय हमें मिल रही है यानि कि ये शक्स रियासी तक नहीं पहुंचा था और अब ये पता लगाया जा रहा है कि ये रियासी कहां का रहने वाला है रियासी का रहने वाला भी है या जम्मू में पहले से शिफ्ट हो चुका है तो ये तमाम बातें अभी पता लगाई जा रही है यह जानकारी जैसे ही पहुंचेगे आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे तो अब जो total tally है वो 13 हो गई है रियासी जिले की करोना positive की जो संख्या है वो 13 हो चुकी है और जो active case की संख्या है वो 10 हो चुकी है तो आंकडा जो है जिला रियासी में ही एड किया गया है जो bulletin भी सरकार द्वारा हर रोज जारी किया जाता है करोना को लेकर उसके मताबिक जो करोना positive की कुल संख्या है वो रियासी जिले में 13 हो गई है और जो active cases की संख्या है वो 10 हो गई है जाने कि कल तक जो संख्या 9 थी ने मामले सामने आने के बाद अब वो 10 हो गई है active cases की और जो 12 संख्याती कुल corona positive की वो अब 13 हो गई है एक निया मामला सामने आया है ये शक्स रियासी तक नहीं पहुंचा था traveler बताया जा रहा है जो भी ये निया case सामने आया है traveler है बाहर से आया होगा जम्मू में quarantine हुए होंगे जिसके बाद sample लिया होगा जैसे ही जम्मू में enter किया होगा sample लिया होगा corona test के लिए उसके बहुत positive आये हैं लेकिन जो आंकड़ा ये add हुआ है वो district रियासी में हुआ है जिस तरह 12 case पहले आये थे उससे थोड़ा सा अलग ये मामला है क्योंकि ये रियासी तक शक्स नहीं पहुंचा था जम्मू में ही travel करके बापिस पहुंचे थे जिसके बाद sample लिया गया होगा और फिर जो report है वो positive अब आई है लेकिन जो bulletin जारी किया जाता है सरकार की तरब से उसमें ये बताया गया है कि district रियासी का एक और करोना positive जो मरीज है वो सामने आया है क्योंकि जो आज की अगर date की बात करें तो उन्होंने एक का आंकड़ा वहाँ पे दिया है करोना positive का जिसके बाद जो कुल करोना positive की संख्याय डिस्टिक रियासी में वो 13 हो गई है और 10 active case उस bulletin के मताबिक बताये जा रहे हैं हमारी जानकारी में भी ये चीज आई थी जिसके बाद हमने अधिकारियों से करास चेक इसे किया जिसके बाद ये सामने आया कि ये जो शक्स करोना positive का निया सामने आया है ये traveler था जम्मू में पहुंचा था जम्मू में ही कहीं पे रह रहा था ऐसी जानकारी अभी सामने आई है जम्मू में ही रहता था इन दिनों तो टेस्ट सैंपल लिया गया था जिसके बाद कोरोना पॉजिटीज पाया गया और जिला रियासी में जिसके बाद एक ओर जो मामला है वो बढ़ गया है क्योंकि डिस्टिक रियासी का अभी तक बताया जा रहा है कि ये शक्स डिस्टिक रियासी का बेसिकली रहने वाला है हाला कि अभी इस बारे में पता किया जा रहा है कि डिस्टिक रियासी में ये कहां पे रहता था रियासी का permanent यहीं पे रहता था या फिर जम्मू में shift हो गया था फिलहाल यह जम्मू में रह रहा था और इसकी एक travel history थी जिसके बाद यह जम्मू पहुंचा था और जम्मू पहुंचने के बाद sample इसका corona test के लिए लिया गया था जिसमें यह positive पाया गया है तो एक और निया मामला लेकिन यह मामला थोड़ा अलग तो उसकी detail भी जब आएगी हम आपको बताएंगे कि यह रियासी में शक्स कहां रहता था और रियासी से shift हो चुका था जम्मू में या फिर रियासी में ही यह permanent रहता था जम्मू temporary यह रह रहा था जो भी जानकारी सामन आएगी वो आप तक लेकर आएंगे तो आपको एक बार फिर बता दें कि गबराने की इसमें कोई भी बात नहीं है एक मामला तो निया सामने आया है लेकिन रियासी तक कि यह शक्स नहीं पहुंचा था ना कोई contact इसके रियासी में ऐसे सामने आये है अभी तक कि यह किसी के contact में था बाहर से travel करके बापिस जमू लोटा था जिसके बाद sampling हुई जिसके बाद आज ये positive report आने के बाद positive पाया गया और रियासी जिले में जो एक और मामला करोना का वो जो आंकड़ा है वो बढ़ चुका है टोटल जो मामले है वो 13 हो चुके है और जो active मामलों की संख्या है वो 10 है 10 active है 13 टोटल है 3 discharge होकर गर पे स्वस्त होकर गर पे पोहुँच चुके हैं और आपको बता दें कि जिला रियासी का होने किनाते इन्हे district रियासी में ही add किया गया है लेकिन ये रियासी तक नहीं पहुँचे थे जम्मू में ही ऐसा प्राथ्मिक जानकारी आ रही है कि जम्मू में ही sampling हुई थी travel करके जैसे जम्मू में वापिस पहुँचे वहीं पे sampling हुई थी वहीं पे जब report आई तो रियासी में एक और मामला corona positive का add कर दिया गया तो ये प्राथ्मिक जानकारी जो हमारे समक्षा रही थी और अधिक जो जानकारी होगी वो भी आप तक पहुचाने की कोशिश करेंगे फिलाल एक बार फिर आपको बता दें कि जो total आंकड़ा है corona positive का district 80 में वो 13 हो चुका है उसकी संख्या 13 है active जो मामले हैं वो 10 है और आज एक निया case सामने आया है जिसके बाद ही 13 की संख्या हुई है और active मामलों की संख्या जो पहले 9 थी वो अब 10 पहुच चुकी है ये मामला और मामलों से अलग है क्योंकि ये district 80 में जो जानकारी प्रात्मिक मिल रही है district 80 में कॉरंटीन नहीं थे ये जम्मू में थे जम्मू में ही कहीं पर ये रहते हैं और वहीं पे कॉरंटीन थे जिसके बाद बाहर की इनकी एक हिस्ट्री बताई जा रही है बाहर से आने के बाद जम्मू में आने के बाद इनका सैंपल लिया गया था जिसके बाद जो रिपोर्ट है वो नेगिटीब आई है COVID-19 और रियासी जिले की तमाम खबरों के लिए बने रहें रियासी अप्डेट्स के साथ फिलाल मुझे दीजियो नुमती दन्नवाद